आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा प्रश्न है वक्र x square plus y square बराबर आठ दे रखा है और एक्स स्क्वायर माइनस दो वाई स्क्वायर बराबर जीरो दे रखा है, तो कौन और किस पर काटते हैं? ये दोनों वक्र हैं जो किस कोण पे काटते हैं, ये हमसे पूछा गया है। तो आइए दोस्तों समझते हैं, बहुत आसान प्रश्न है। तो हल, ठीक है, हमें दे रखा है, वक्र दे रखे हैं दो, एक तो है x square plus y square बराबर आठ है, दूसरा है एक्स स्क्वायर माइनस दो वाई स्क्वायर बराबर जीरो है। तो हम यहाँ से पहले तो एक्स वाई का मान निकालेंगे तो कितना आता है, तो यहाँ से मैं एक्स स्क्वायर का मान निकाल लेता हूँ, या वाई स्क्वायर का किसी का भी निकाल सकते हैं। तो वाई स्क्वायर का निकाला तो आठ माइनस एक्स स्क्वायर आ जाता है। इस मान को मैं समीकरण, ये को समीकरण एक मान लेता हूँ, इसको दो मान लेता हूँ, राइट। तो समीकरण दो में वाई स्क्वायर का मैं मान रख देता हूँ, तो मुझे क्या मिलता है, एक्स स्क्वायर माइनस दो तो बाहर है, वाई स्क्वायर की जगह मुझे आठ माइनस एक्स स्क्वायर लिखना होगा, आठ माइनस एक्स स्क्वायर बराबर में जीरो। ओके, तो यहाँ से मिल जाएगा मुझे एक्स स्क्वायर माइनस आठ दूनी सोलह और प्लस हो जाएगा दो वाई स्क्वायर, वो एक्स स्क्वायर होगा, सॉरी वाई तो हमारा ख़त्म हो ही गया, तो ये हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, राइट, बराबर में जीरो हो जाएगा। ठीक है, एक तो एक्स स्क्वायर ये रहा, दो ये रहा, तो टोटल तीन हो जाएंगे, तीन एक्स स्क्वायर बराबर कितना मिल जाएगा, ए इधर को जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, और एक्स स्क्वायर बराबर सोलह बटे तीन, और एक्स बराबर निकाल लेंगे हम प्लस माइनस चार बटे रूट तीन आ जाएगा। सोलह का वर्गमूल चार हो जाएगा, तीन का निकलेगा नहीं तो रूट रख देंगे। ओके, अब ये आ गया, तो इस एक्स से हम वाई का निकाल लेंगे, तो वाई का रख देते हैं निकालने के लिए, समीकरण था हमारा x square plus y square बराबर आठ में रख देते हैं। ओके, तो रखते हैं इसमें एक्स की जगह ये रख देते हैं, तो वाई स्क्वायर में इस वाले समीकरण में ही रख देते हैं, तो वाई स्क्वायर बराबर हमारा आ जाएगा आठ माइनस एक्स स्क्वायर यानी सोलह बटे तीन हो जाएगा, तो वाई स्क्वायर बराबर चौबीस माइनस सोलह कितना बच जाएगा, चौबीस माइनस सोलह में तो चार चार आठ बटे तीन, और वाई का मान निकाल लेंगे तो वाई का मान कितना आ जाएगा, यहाँ से निकालेंगे वर्गमूल इसका आठ बटे तीन का, तो आठ का तो हो जाएगा दो रूट दो, और ये हो जाएगा तीन का रूट तीन, और ये होगा प्लस माइनस। ओके, ये दोनों मान निकल के आ गए। अब हम इन दोनों का अवकलन करेंगे और इनका अलग अलग से मान निकालते हैं। ओके, तो अब करते हैं हम अवकलन। आइए, हमें समीकरण दे रखा था उसका एक बार अवकलन करते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस कितना था, x square plus y square, ये था हमारा x square plus y square बराबर आठ था, तो एक्स के सापेक्ष करेंगे तो दो एक्स प्लस दो y d y by d x, और ये हो जाएगा जीरो। यहाँ से d y by d x निकाल लेता हूँ, तो ये हो जाएगा माइनस दो एक्स बटे दो वाई, यानी माइनस एक्स बटे वाई हो जाएगा। इसे दे देता हूँ मैं एम वन नाम। उसी प्रकार मेरी दूसरी समीकरण थी तो दूसरी समीकरण कौन सी थी मैं उसको देख लेता हूँ। उसके बाद में दूसरी समीकरण का निकाल लेंगे। एक्स स्क्वायर माइनस दो वाई स्क्वायर बराबर ज़ीरो थी। तो अब दो, दूसरे समीकरण का निकालते हैं। दूसरे समीकरण का हो जाएगा हमारा, दूसरे समीकरण का क्या होगा, एक्स स्क्वायर माइनस दो वाई स्क्वायर बराबर में ज़ीरो थी। करते हैं एक्स के सापेक्ष अवकलन, दो एक्स माइनस चार Y D Y by D X बराबर में ज़ीरो। ओके, पक्षांतरण कर देते हैं यहाँ तो D Y by D X कितना निकल के आएगा, ये आ जाएगा दो एक्स बटे में चार वाई, यानी एक बटे दो एक्स वाई आ जाएगा। इसको नाम दे देता हूँ मैं एम टू। अब मुझे ज्ञात करना है कोण कितना होगा, यानी स्लोप ज्ञात करना है तो M one into M two ज्ञात करना है। ओके, तो एम वन का मान था मेरा एक्स माइनस एक्स बटे वाई और इसका एम टू का है एक बटे दो एक्स वाई, एक्स बटे वाई। तो दोनों को मैं क्या तो माइनस तो है ही एक्स स्क्वायर बटे वाई स्क्वायर और गुणे में कितना है एक बटे दो है, राइट। तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का मैं यहाँ से मान रखता हूँ, तो एक्स स्क्वायर का मान तो मैंने अभी निकाला था, मेरा कितना आया था माइनस तो है सोलह बटे तीन आया था, ओके, और वाई स्क्वायर का आया था आठ बटे तीन और एक बटे दो मेरे गुणे में है, ठीक है। सोल्व करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, माइनस तो चल ही रहा है मेरा, तो तीन से सोलह बटे तीन लिख देता हूँ, ये नीचे की संख्या ऊपर चल जाएगी, तीन बटे आठ इंटू एक बटे दो हो जाता है। तीन से तीन कैंसिल, ओके कैंसिल कर रहे हैं हम, तीन से तीन हो गया राइट इससे, और आठ दूनी सोलह तो सोलह गए, ठीक है, तो फाइनल माइनस वन बच गया। M one into M two का मान कितना आ गया, माइनस वन आ गया, राइट, इसका मान वन आ गया। तो माइनस वन आने पे हम कह देंगे कि किसका मान माइनस वन आने पर कितना आंसर आ जाएगा कि ये एक दूसरे को किस पे विभाजित करेंगे, किस पे काटेंगे, समकोण पे काटेंगे। अतः दिए गए दिए गए वक्र एक दूसरे को एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं। ये मेरा फाइनली आंसर हो जाएगा। यही प्रश्न में पूछा गया था कि जो दोनों वक्र दे रखे हैं वो किस पे काटेंगे, एक वक्र ये था और एक ये था, तो हमने निकाल दिया, इनका स्लोप माइनस वन आया तो हमने निकाल दिया कि इसका मान कितना हो जाएगा माइनस वन पे साइन थीटा वन कब होता है, नब्बे डिग्री पे होता है, तो हमने निकाल दिया कि ये किस पे काटेंगे, नब्बे डिग्री पे, राइट। आशा करता हूँ दोस्तों यहाँ पे लिख भी सकते हो कि ये किस पे काटेंगे, नब्बे डिग्री पे, ओके। आशा करता हूँ दोस्तों समझ आया होगा, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।